ऐसे होगा धरती का विनाश। जानिए पुराणों की भविष्यवाणी। हिंदू शास्त्रों में बताया गया है कि एक दिन ऐसा प्रलय आएगा जिसमें धरती के सारे जीव जंतु नष्ट होकर भस्म हो जाएगा। कहा जाता है जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु भी तय है, जिसका उदय होता है उसका अस्त होना भी तय है, ताकि फिर उदय हो सके। यही सृष्टि चक्र है। इस संसार की रचना कैसे हुई और कैसे इसका संचालन हो रहा है और कैसे इसका विलय हो जाएगा, इस संबंध में पुराणों में विस्तार से उल्लेख मिलता है। हालांकि पुराणों की इस धारणा को विस्तार से समझ पाना कठिन है, इसीलिए हम ब्रह्मांड की बात न करते हुए सिर्फ धरती पर सृष्टि का विकास, उत्थान और प्रलय के बारे में बताएंगे। शास्त्रों में स्पष्ट उल्लेखित है कि जब जब पृथ्वी पर प्रलय आता है, भगवान विष्णु अवतरित होते हैं। पहली बार जब जल प्रलय आया तो प्रभु मत्स्य अवतार में अवतरित हुए थे और कलयुग के अंत में जब महाप्रलय होगा तब कल्कि अवतार में अवतरित होंगे। मित्र, कल्कि अवतार मनुष्यों के लिए इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि जिस समय कल्कि अवतार अवतरित होंगे उस समय मनुष्य की परम आयु केवल 20 या 30 वर्ष होगी। जिस समय कल्कि अवतार आएंगे, चारों वर्णों के लोग बोने के समान हो जाएंगे। गौएं भी बकरियों की तरह छोटी-छोटी और कम दूध देने वाली हो जाएगी। वर्षा नहीं हुआ करेगी, भयंकर तूफान चला करेंगे। कलयुग के अंत में भयंकर तूफान और भूकंप ही चला करेंगे। लोग मकानों में नहीं रहेंगे, बल्कि गड्ढे खोद कर रहेंगे। धरती का तीन हाथ अंश अर्थात लगभग साढ़े चार फुट नीचे तक धरती का उपजाऊ अंश नष्ट हो जाएगा। कलयुग का अंत होते होते मनुष्यों का स्वभाव गधों जैसा हो जाएगा। लोग प्राय गृहस्थी का भार ढोने वाले और विषयी हो जाएंगे। ऐसी स्थिति में धर्म की रक्षा करने के लिए सतगुण स्वीकार करके स्वयं भगवान अवतार ग्रहण करेंगे। मित्रों, क्या आपने कभी सोचा है कि प्रलय का नजारा कैसा होगा? महाभारत में कलयुग के अंत में प्रलय होने का जिक्र है, लेकिन यह किसी जल प्रलय से नहीं, बल्कि धरती पर लगातार बढ़ रही गर्मी से होगा। महाभारत के वन पर्व में उल्लेख मिलता है कि कलयुग के अंत में सूर्य का तेज इतना बढ़ जाएगा कि सातों समुद्र और नदियां सूख जाएंगी, चारों तरफ त्राहि त्राहि मच जाएगा। पृथ्वी के सारे जीव जंतु एक बूंद पानी के लिए तरस जाएंगे और सब कुछ जलकर भस्म हो जाएगा। इसके बाद फिर बारह वर्षों तक लगातार बारिश होगी, जिससे सारी धरती जलमग्न हो जाएगी। जल में फिर से जीव उत्पत्ति की शुरुआत होगी। लेकिन मित्रों, यहाँ यह सवाल उठता है कि धरती पर इतना बड़ा महाविनाश आखिर कब होगा, कैसे होगा और किस कारण से होगा? क्या सच में हमारी धरती खत्म हो जाएगी? इन्हीं रहस्यमयी उनसुलझे सवालों का जवाब हम आगे जानने की कोशिश करेंगे।
कई लोगों ने धरती पर प्रलय आने को लेकर अलग-अलग तारीख बताई है। कुछ समय पहले एक स्टडी सामने आई थी जिसमें बताया गया था कि दुनिया कब खत्म होगी। धरती पर इंसान और जीव जंतु कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। वैज्ञानिकों ने एक लंबे शोध के बाद दुनिया के खत्म होने की तारीख बताई है। सबसे हैरानी वाली बात यह है कि पेड़ पौधे भी नष्ट हो जाएंगे। धरती पर हर तरफ सिर्फ तबाही ही नजर आएगी। आइए जानते हैं कि आखिर धरती पर प्रलय कब आएगा। धर्म ग्रंथों में कहा गया है कि कलयुग के दौरान इंसान इतने पाप करेगा कि लोग भगवान से दूर हो जाएंगे, तब चारों ओर अंधकार छा जाएगा। इसके बाद प्रलय आएगा और सब कुछ नष्ट हो जाएगा। लेकिन साइंस क्या मानता है? नेचर जियोसाइंस में पब्लिश एक रिपोर्ट के मुताबिक पृथ्वी का अंत संभवतः सूर्य के कारण होगा। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि अब से लगभग एक अरब साल बाद ऐसी स्थिति आएगी, तब तक सूर्य का विकिरण पृथ्वी के वायुमंडल को वाष्पीकृत कर देगा और सारी ऑक्सीजन को सोख लेगा। इससे जीव जंतुओं को ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाएगा और सब मारे जाएंगे। धरती सिर्फ एक बंजर चट्टान नजर आएगी। शोधकर्ताओं के मुताबिक सूर्य से निकलने वाला विकिरण आने वाले समय में वायुमंडल से ऑक्सीजन खत्म करने लगेगा। इसके बाद धरती पर कार्बन का धुंध तेजी से बढ़ने लगेगा, जिससे इंसानों, जीव जंतुओं और यहाँ तक कि पौधों का भी दम घुटने लगेगा। महासागरों का पानी सूख जाएगा। सबसे पहले धरती तेजी से गर्म होती जाएगी और वायुमंडल में कार्बोनेट सिलिकेट की मात्रा तेजी से बढ़ेगी। नतीजा, एक वक्त ऐसा भी आएगा कि महाप्रलय की स्थिति बन जाएगी। वैज्ञानिकों का मानना है कि इसके बाद धरती काफी तेजी से ठंडी होने लगेगी। ग्लेशियर पिघल जाएंगे और पूरी धरती पानी में डूब जाएगी। सिर्फ चंद जगहें बचेंगी जहां पर पानी नहीं होगा। इसके हजारों साल बाद धरती बर्फ का गोला बनने लगेगी। फिर धरती पर चारों ओर सिर्फ और सिर्फ बर्फ होगी। महासागर और जमीन सब एक दूसरे में समाते नजर आएंगे। इससे आप समझ सकते हैं कि आज सूर्य जो गुरुत्वाकर्षण और ऊर्जा का एक अनिवार्य स्रोत है, एक दिन धरती के विनाश का कारण बनेगा। यह हमारे नीले संगमरमर जैसी पृथ्वी को निगल जाएगा। दोस्तों, यह तो थी पृथ्वी के विनाश होने का सच। हो सके यह चीजें हम सब नहीं देख पाए, लेकिन हमारे आने वाले पीढ़ी जरूर देखेगी और उसे काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इसीलिए हम सबों को आज यह सोचना चाहिए कि इसके विनाश होने में कहीं ना कहीं हम सभी जिम्मेदार हैं, क्योंकि आज हम अपने ज़रूरत की चीज़ों को पूरा करने के लिए प्रकृति के साथ खिलवाड़ करते जा रहे हैं, जिससे प्रकृति भी विपरीत दिशा में जा रही है। इसीलिए दोस्तों, आज से हम सभी प्रण ले कि अपने जीवन में कम से कम एक वृक्ष अवश्य लगाएंगे।
धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।